हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel Ganesh all classes में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग bihar board class 10th का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर 100 का 100 मैथमेटिक्स का देखेंगे। तो देखते रहिएगा वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए बिना समय के बारे में करते वीडियो को। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पे सेट बी है, इसमें हम यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 100 का 100 देखेंगे। तो यहाँ पर चलिए मिलाते जाइए, हम यहाँ पे आंसर आपको बताते जा रहे हैं। थोड़ा फास्ट चलेंगे, आप लोग मिलाते जाइए। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, एक नंबर में कह रहा है पैंतालीस तथा साठ का मौसम है। पैंतालीस तथा साठ का मौसम क्या है, तो इसका डी आंसर सही हो जाएगा पंद्रह है। अब है इसी तरह से यहाँ पे दो नंबर, अब देखिए दो नंबर में क्या कह रहा है, दो नंबर में कह रहा है बहुपद वाई स्क्वायर माइनस छः वाई प्लस आठ का घात है, तो कितना होगा, तो दो नंबर का यहाँ पे ए आंसर सही हो जाएगा, यानी कि दो होगा। अब है इसी तरह से यहाँ पे तीन नंबर, अब देखिए तीन नंबर में क्या दिया है, तीन, अब देखिए तीन नंबर में क्या है जीरो दशमलव सात बराबर कितना होगा, तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा सात बट्टे नौ। अब है इसी तरह से यहाँ पे चार नंबर, अब देखिए चार नंबर में क्या कह रहा है, चार नंबर में कह रहा है यदि एफ एक्स बराबर x cube minus five x square plus two x plus two तो एफ वन का मान है, तो कितना होगा इसका मान, तो यहाँ पे ए आंसर सही हो जाएगा, यानी कि जीरो हो जाएगा इसका आंसर। अब इसी तरह से यहाँ पे पाँच नंबर, अब देखिए पाँच नंबर में क्या कह रहा है, पाँच नंबर में कह रहा है पाई बाय थ्री है, पाई बाय थ्री क्या है, तो ये एक अपरिमेय संख्या है, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा। अब इसी तरह से यहाँ पे छः नंबर, अब देखिए छः नंबर में क्या कह रहा है, छः नंबर में कह रहा है द्विघात बहुपद y square plus three y plus two के शून्यकों का योग होगा, तो कितना होगा, तो इसका छः छः का आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि माइनस तीन। अब इसी तरह से यहाँ पे सात नंबर, अब देखिए सात नंबर में क्या कह रहा है, सात नंबर में कह रहा है आठ की घात शून्य गुने दो की घात शून्य बराबर कितना होगा, तो सात का यहाँ पे बी आंसर सही हो जाएगा, यानी कि वन होगा। अब इसी तरह से यहाँ पे आठ नंबर, आठ नंबर में देखिए क्या कह रहा है, आठ नंबर में कह रहा है वाई स्क्वायर इंटू में वन बटे वाई प्लस थ्री बराबर कितना होगा, तो आठ का डी आंसर सही हो जाएगा, यानी कि y plus three y square हो जाएगा। अब इसी तरह से यहाँ पे नौ नंबर, अब देखिए नौ नंबर में क्या कह रहा है, नौ नंबर में कह रहा है यदि तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर जीरो तथा नौ एक्स प्लस पंद्रह वाई बराबर जीरो तो एक्स तथा वाई के मान होंगे, कितना हो गया एक्स और वाई का मान, इसका बी आंसर सही हो जाएगा जीरो कॉमा और वाई का मान भी जीरो। अब इसी तरह से यहाँ पे दस नंबर, अब देखिए दस नंबर में क्या कह रहा है, दस नंबर में कह रहा है समांतर श्रेणी तीन बट्टे चार, पाँच बट्टे चार, सात बट्टे चार और नौ बट्टे चार और डैश डैश का सर्व अंतर है, तो कितना है इसका अंतर, तो यहाँ पे इसका सी आंसर सही हो जाएगा, यानी कि वन बाय टू का अंतर है। अब इस तरह से यहाँ पे ग्यारह नंबर, अब देखिए ग्यारह नंबर में क्या कह रहा है, ग्यारह नंबर में कह रहा है एक सौ चौवालीस के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक है, तो कितना है इसका घातांक, तो इसका सी आंसर सही हो जाएगा चार है। अब है इस तरह से यहाँ पे बारह नंबर, अब देखिए बारह नंबर में क्या कह रहा है, बारह नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा अपरिमेय संख्या है, इसमें से अपरिमेय संख्या कौन है वो हमें बताना है, तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा रूट सत्रह जो है अपरिमेय संख्या है। अब इसी तरह से यहाँ पे तेरह नंबर, अब देखिए तेरह नंबर में क्या कह रहा है, तेरह नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा अभाज्य संख्या है, इसमें से अभाज्य संख्या कौन है वो हमें बताना है। तो इसका सी आंसर सही हो जाएगा इकतालीस। अब इस तरह से यहाँ पे चौदह नंबर, अब देखिए चौदह नंबर में क्या कह रहा है, चौदह नंबर में कह रहा है दो लगातार संख्याओं का मौसम है, दो लगातार संख्याओं का मौसम कितना हो जाएगा, तो इसका डी आंसर सही हो जाएगा यानी कि वन। अब है इस तरह से यहाँ पे पंद्रह नंबर, अब देखिए पंद्रह नंबर में क्या कह रहा है, पंद्रह नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा परिमेय संख्या, इसमें से कौन सा परिमेय संख्या है वो हमें बताना है। तो यहाँ पर देखिए ए नंबर सही हो जाएगा यानी कि रूट में वन बटे एक सौ चौवालीस। अब है इस तरह से यहाँ पे सोलह नंबर, अब देखिए सोलह नंबर में क्या कह रहा है, सोलह नंबर में कह रहा है किसी पूर्णांक पी के लिए प्रत्येक सम पूर्णांक का रूप है, तो इसका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, तो डी आंसर सही हो जाएगा टू पी। अब इस तरह से यहाँ पे सत्रह नंबर, अब देखिए सत्रह नंबर में क्या कह रहा है, सत्रह नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार अशांत होगा, इसमें अशांत कह रहा है तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा उनचालीस बटे दो सौ तैंतालीस। अब है इस तरह से यहाँ पे अठारह नंबर, अब देखिए अठारह नंबर में क्या कह रहा है, अठारह नंबर में कह रहा है बहुपद पाँच वाई स्क्वायर माइनस चौदह वाई माइनस आठ के शून्यकों का योग होगा, तो कितना होगा इसका योग, तो इसका सी आंसर सही हो जाएगा चौदह बट्टे पाँच होगा। अब इस तरह से यहाँ पे उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर में देखिए क्या कह रहा है, उन्नीस नंबर में कह रहा है एक शून्य अपरि, अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, उन्नीस नंबर में कह रहा है एक अशून्य परिमेय और अपरिमेय संख्या का गुणनफल होगा, तो क्या होगा, तो हमेशा परिमेय होगा, इसका ए आंसर सही हो जाएगा। अब इस तरह से यहाँ पे बीस नंबर, अब देखिए बीस नंबर में क्या कह रहा है, बीस नंबर में कह रहा है बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह के शून्यक होंगे, तो क्या होंगे, तो इसका डी आंसर सही हो जाएंगे रूट ग्यारह प्लस में और एक बार होगा माइनस में रूट ग्यारह। अब इस तरह से यहाँ पे इक्कीस नंबर, अब देखिए इक्कीस नंबर में क्या कह रहा है, इक्कीस नंबर में कह रहा है दी गई आकृति में बी ओ सी वृत्त का व्यास है तथा ए बी बराबर दिया है ए सी, तो कोण ए बी सी बराबर हमें बताना है कितना होगा, साठ डिग्री होगा या तीस डिग्री या पैंतालीस डिग्री या नब्बे डिग्री। तो इस इक्कीस का सी आंसर सही हो जाएगा यानी कि पैंतालीस डिग्री। अब इस तरह से यहाँ पे बाईस नंबर, अब देखिए बाईस नंबर में क्या कह रहा है, बाईस नंबर में कह रहा है यदि डी एक वृत्त का व्यास हो तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा वो हमें बताना है। तो बाईस का क्या आंसर हो जाएगा, तो बाईस का आंसर हो जाएगा डी नंबर यानी कि पाई डी स्क्वायर बट्टे फोर वर्ग इकाई। अब इस तरह से यहाँ पे तेईस नंबर, अब देखिए तेईस नंबर में क्या होगा, तेईस नंबर में कह रहा है त्रिभुज ए बी सी में बिंदु डी और ई क्रमशः भुजाओं ए बी और ए सी पर इस प्रकार की डी ई समानांतर बी सी यदि ए डी बटे बी सॉरी डी बी बराबर एक बट्टे दो और ए सी बराबर सत्ताईस सेंटीमीटर हो तो ई सी बराबर क्या होगा वो हमें बताना है। तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा यानी कि अठारह सेंटीमीटर होगा। अब इस तरह से यहाँ पे चौबीस नंबर, अब देखिए चौबीस नंबर में क्या कह रहा है, चौबीस नंबर में कह रहा है त्रिज्या आर वाले गोला का आयतन होगा तो कितना होगा, तो इसका सबको पता होगा, इसका आंसर ए नंबर चार बट्टे तीन pi R square sorry Q घन इकाई। अब इस तरह से यहाँ पे पच्चीस नंबर, अब देखिए पच्चीस नंबर में क्या कह रहा है, पच्चीस नंबर में कह रहा है दो खंड खंभे, यहाँ पे क्या कह रहा है दो खंभे तेरह मीटर और सात मीटर ऊंचे हैं और समतल जमीन पर ऊर्ध्वाधर खड़े हैं, यदि उनके पादों के बीच की दूरी आठ मीटर है तो उनके सिरों के बीच की दूरी क्या होगी वो हमें बताना है। तो पच्चीस का यहाँ पे ए आंसर सही हो जाएगा दस मीटर। अब इस तरह से यहाँ पे छब्बीस नंबर, अब देखिए छब्बीस नंबर में क्या कह रहा है, छब्बीस नंबर में कह रहा है माध्य एक्स, माध्य का वाई और बहुलक को माना गया है जेड के बीच संबंध क्या है वो हमें बताना है। तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा एक्स माइनस जेड बराबर three into x minus Z. अब है इस तरह से यहाँ पे सत्ताईस नंबर। अब देखिए सत्ताईस नंबर में क्या कह रहा है, सत्ताईस नंबर में कह रहा है सोलह का मिलान चिन्ह है। सोलह का मिलान चिन्ह क्या है ये रोमन अंक में बताना है। तो यहाँ पर देखिए इसका बी आंसर सही हो जाएगा। अब इस तरह से यहाँ पे अट्ठाईस नंबर। अब देखिए अट्ठाईस नंबर में क्या कह रहा है, अट्ठाईस नंबर में कह रहा है यदि जीरो डिग्री से बड़ा होगा जीरो और जीरो से भी बड़ा नब्बे डिग्री तथा साइन जीरो साइन थीटा बराबर वाई तो कॉस थीटा का मान क्या होगा वो हमें बताना है। तो इसका यहाँ पे सी आंसर सही हो जाएगा वन माइनस वाई का रूट अंडर। अब है इस तरह से यहाँ पे उनतीस नंबर। अब देखिए उनतीस नंबर में क्या कह रहा है, उनतीस नंबर में थोड़ा आपको अच्छा से नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पे हम आपको बताते हैं। किसका कथन यह है कि दो समकोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है। तो ये किसका कहना है, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा, थेल्स का कहना है। अब है इस तरह से यहाँ पे तीस नंबर। अब देखिए तीस नंबर में क्या कह रहा है, तीस नंबर में कह रहा है यदि एक वृत्त का परिधि 132 सेंटीमीटर हो तो उसकी त्रिज्या क्या होगी वो हमें बताना है। तो यहाँ पे तीस का डी आंसर सही हो जाएगा यानी कि इक्कीस सेंटीमीटर। अब है इस तरह से इकतीस नंबर। अब देखिए इकतीस नंबर में क्या कह रहा है, इकतीस नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में से किस द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग माइनस चार तथा गुणनफल माइनस पाँच है। तो इकतीस का यहाँ पे डी आंसर सही हो जाएगा x square plus four x minus five. अब इस तरह से यहाँ पे बत्तीस नंबर। अब देखिए बत्तीस नंबर में क्या कह रहा है, बत्तीस नंबर में कह रहा है यदि बहुपद x square minus k x plus आठ के शून्यकों का योग छः है तो के का मान होगा, तो कितना होगा के का मान, तो इसका डी आंसर सही हो जाएगा यानी कि छः होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे तैंतीस नंबर। अब देखिए तैंतीस नंबर में क्या कह रहा है, तैंतीस नंबर में कह रहा है के के किस मान के लिए समीकरण तीन एक्स माइनस वाई बराबर माइनस आठ और तथा छः एक्स माइनस के वाई बराबर माइनस सोलह संपाती रेखाओं को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका आंसर, तो ए आंसर सही हो जाएगा यानी कि दो होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे चौंतीस नंबर। अब देखिए चौंतीस नंबर में क्या कह रहा है, चौंतीस नंबर में कह रहा है शून्यक चार कौमा सात वाले द्विघात बहुपदों की संख्या होगी, तो कितनी होगी संख्या, तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा दो होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे पैंतीस नंबर। अब देखिए पैंतीस नंबर में क्या कह रहा है, पैंतीस नंबर भी आपको अच्छा से नहीं दिख रहा होगा, तो यहाँ पर हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। यहाँ पे निम्नलिखित में से किस समीकरण का एक मूल दो है, ये किस समीकरण का होगा, तो यहाँ पे पैंतीस का डी आंसर सही हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस छः बराबर जीरो। अब इस तरह से यहाँ पे छत्तीस नंबर। अब देखिए छत्तीस नंबर में क्या कह रहा है, छत्तीस नंबर में कह रहा है यदि दो चर में दो रैखिक समीकरणों के आलेख प्रतिच्छेदी रेखाएं हो तो हलों की संख्या है, तो क्या होगा इसका संख्या, तो यहाँ पे छत्तीस का ए आंसर सही हो जाएगा सिर्फ एक होगा। तो इस प्रकार से आप देखिए यहाँ पे देख लेते हैं सैंतीस नंबर। अब देखिए सैंतीस नंबर में क्या कह रहा है, सैंतीस नंबर में कह रहा है यदि समांतर श्रेणी का सार्व अंतर माइनस दो है तथा एनवा पद ए एन तो ए के पास ए सत्रह माइनस ए तेरह बराबर कितना होगा वो हमें बताना है। तो सैंतीस का डी आंसर सही हो जाएगा माइनस आठ होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे अड़तीस नंबर। अब देखिए अड़तीस नंबर में क्या कह रहा है, अड़तीस नंबर में कह रहा है यदि समीकरण b x square plus a x plus c बराबर जीरो का मूल समान हो तो सी बराबर कितना होगा, तो वो हमें बताना है। तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा ए स्क्वायर बट्टे फोर ए फोर बी।
अब देखिए यहाँ पे उनचालीस नंबर, उनचालीस नंबर में कह रहा है समांतर श्रेणी पाँच कोमा आठ कोमा ग्यारह कोमा चौदह का बारहवां पद है, कितना है बारहवां पद? तो उनचालीस नंबर का यहाँ पे बी आंसर सही हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा। अब है इस तरह से यहाँ पे चालीस नंबर, अब देखिए चालीस नंबर में क्या कह रहा है, चालीस नंबर में कह रहा है वाई अक्ष का समीकरण है, तो वाई अक्ष का समीकरण क्या हो जाएगा, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा एक्स बराबर जीरो। अब है इस तरह से यहाँ पे इकतालीस नंबर, अब देखिए इकतालीस नंबर में क्या कह रहा है, इकतालीस नंबर में कह रहा है यदि बिंदु x dash comma y one x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री संरेख है तो निम्नलिखित में कौन सत्य है वो हमें बताना है, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा। अब इस तरह से यहाँ पे बयालीस नंबर, अब देखिए बयालीस नंबर में क्या कह रहा है, बयालीस नंबर में कह रहा है यदि फोर टेन थीटा बराबर फोर तो थीटा का मान कितना होगा वो हमें बताना है, तो बयालीस का सी आंसर सही हो जाएगा यानी कि पैंतालीस डिग्री। अब इस तरह से यहाँ पे तैंतालीस नंबर, अब देखिए तैंतालीस नंबर में क्या कह रहा है, तैंतालीस नंबर में कह रहा है यदि कॉसेक थीटा बराबर सत्रह बटे आठ तो टेन थीटा बराबर कितना होगा वो हमें बताना है, तो यहाँ पे तैंतालीस का बी आंसर सही हो जाएगा आठ बटे पंद्रह। अब है इस तरह से यहाँ पे चौवालीस नंबर, अब देखिए चौवालीस नंबर में क्या कह रहा है, चौवालीस नंबर में कह रहा है एक घड़ी के मिनट वाली सुई द्वारा साठ मिनट में बत-, बनाया गया कोण होता है। तो यहाँ पर देखिए एक बार जब घड़ी घूमेगी पूरा चारों साइड से तो इसमें तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाएगी, वृत्त कितना होगा पूरा जब वृत्त बनता है तो तीन सौ साठ डिग्री का कोण होता है। अब है इस तरह से यहाँ पे पैंतालीस नंबर, अब देखिए पैंतालीस नंबर में क्या कह रहा है, पैंतालीस नंबर में कह रहा है प्रथम छह अभाज्य संख्याओं का माध्यक है, प्रथम छह अभाज्य संख्या का माध्यक कितना होगा, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा पाँच होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे देख लीजिए छियालीस नंबर, अब देखिए छियालीस नंबर में कह रहा है सेक स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस टू बराबर कितना होगा वो हमें बताना है, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा जीरो होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे सैंतालीस नंबर, अब देखिए सैंतालीस नंबर में क्या कह रहा है, सैंतालीस नंबर में कह रहा है दो न्याय संगत सिक्के उछाले जाते हैं तो टू शीर्ष चित आने की प्रायिकता कितनी होगी वो हमें बताना है, तो इसका डी आंसर सही हो जाएगा वन बाई फोर। अब है इस तरह यहाँ पे अड़तालीस नंबर, अब देखिए अड़तालीस नंबर में क्या कह रहा है, अड़तालीस नंबर में कह रहा है two into one minus sine square A बट्टे कॉस स्क्वायर ए बराबर कितना होगा वो हमें बताना है, तो अड़तालीस का डी आंसर सही हो जाएगा जीरो होगा। अब है इसी तरह से यहाँ पे उनचास नंबर, अब देखिए उनचास नंबर में क्या कह रहा है, उनचास नंबर में कह रहा है दो पासे एक साथ उछाले गए तो दोनों पर एक ही संख्या आने की प्रायिकता होगी, कितनी होगी, तो उनचास का यहाँ पे डी आंसर सही हो जाएगा, सॉरी सी ना आंसर सही हो जाएगा वन बाय सिक्स होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे पचास नंबर, देखिए पचास नंबर में क्या कह रहा है, पचास नंबर में कह रहा है यदि थीटा बराबर नब्बे डिग्री तो sine theta minus cos theta बराबर कितना होगा वो हमें बताना है, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा वन होगा। अब है इस तरह से यहाँ पे इक्यावन नंबर, अब देखिए इक्यावन नंबर में क्या कह रहा है, इक्यावन नंबर में कह रहा है दिए गए समकोण त्रिभुज एबीसी में ए बी बट्टे ए सी बराबर कितना होगा वो बताना है, तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा साइन ए होगा।
अब है इस तरह से यहाँ पे बावन नंबर। अब देखिए बावन नंबर में क्या कह रहा है, बावन नंबर में कह रहा है यदि कॉसेक थीटा बराबर बी बाय ए तो सेक थीटा का मान कितना होगा वो हमें बताना है। तो बावन का बी आंसर सही हो जाएगा B square minus A square के रूट अंडर बट्टे में बी। अब है इस तरह से यहाँ पे तिरपन नंबर। अब देखिए तिरपन नंबर में क्या कह रहा है, तिरपन नंबर में कह रहा है tan one degree into tan two degree into tan three degree, इस तरह से डैश डैश करते नवासी डिग्री तक जा रहा है। तो इसका बराबर कितना होगा, मान कितना होगा इसका, तो तिरपन का हो जाएगा बी आंसर सही वन होगा। अब इस तरह से यहाँ पे चौवन नंबर। अब देखिए चौवन नंबर में क्या कह रहा है, चौवन नंबर में कह रहा है कॉस नब्बे डिग्री माइनस ए बराबर कितना होगा, तो कॉस नब्बे डिग्री माइनस ए बराबर होता है साइन ए, इसका बी आंसर सही हो जाएगा। अब है इसी तरह से यहाँ पे पचपन नंबर। अब देखिए पचपन नंबर में क्या कह रहा है, पचपन नंबर में कह रहा है यदि ए पैंतीस डिग्री तो साइन ए गुने कॉसेक ए का मान होगा, तो कितना होगा, तो इसका सी आंसर सही हो जाएगा वन होगा। अब इस तरह से यहाँ पे छप्पन नंबर। अब देखिए छप्पन नंबर में क्या कह रहा है, छप्पन नंबर में कह रहा है यदि थ्री थीटा बराबर नब्बे डिग्री तो कॉस थीटा बराबर कितना होगा वो हमें बताना है। तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा रूट तीन बटे दो। अब यहाँ पे है इसी तरह से यहाँ पे संतावन नंबर। अब देखिए संतावन नंबर में क्या कह रहा है, संतावन नंबर में कह रहा है यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसकी परिधि कितनी होगी वो हमें बताना है। तो संतावन का सी आंसर सही हो जाएगा चौवालीस चौवालीस सेंटीमीटर। अब इसी तरह से यहाँ पे अंठावन नंबर, अंठावन नंबर में क्या कह रहा है, अंठावन नंबर में कह रहा है sec theta plus tan theta into one minus sine theta बराबर कितना होगा, तो इसका सी आंसर सही हो जाएगा कॉस थीटा होगा। अब इसी तरह से यहाँ पे अंठावन नंबर के बाद उनसठ नंबर, उनसठ नंबर में क्या कह रहा है, उनसठ नंबर में कह रहा है यदि एक स्तंभ की छाया की लंबाई स्तंभ की ऊंचाई से रूट तीन गुनी है तो सूर्य का उन्नयन कोण कितना होगा वो हमें बताना है। तो उनसठ नंबर का बी आंसर सही हो जाएगा साठ डिग्री का। अब इस तरह से यहाँ पे साठ नंबर, अब देखिए साठ नंबर में क्या कह रहा है, साठ नंबर में कह रहा है नौ tan square A alpha minus नौ सेक स्क्वायर अल्फा बराबर कितना होगा, तो यहाँ पर जब दोनों सेम रहेगा तो यहाँ पे नौ हो जाएगा, एक का मान सही होगा यहाँ पे नौ। अब है इस तरह से यहाँ पे इकसठ नंबर, अब देखिए इकसठ नंबर में क्या कह रहा है, इकसठ नंबर में कह रहा है यदि कोण पी शून्य त्रिज्या आर वाले वृत्त के त्रिज्याखंड का कोण हो तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल होगा, तो कितना होगा, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा पाई आर स्क्वायर पी बटे में तीन सौ साठ डिग्री। अब है इसी तरह से यहाँ पे इकसठ के बाद बासठ नंबर, अब देखिए बासठ नंबर में क्या कह रहा है, बासठ नंबर में दिया हुआ है किसी त्रिभुज के दो कोणों का योग तीसरे कोण के बराबर है, यदि दो कोणों का अंतर पचास है तब त्रिभुज के कोण है, तो कितना है, तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा पैंतालीस डिग्री और नब्बे डिग्री। अब इसी तरह से यहाँ पे है तिरसठ नंबर, अब देखिए तिरसठ नंबर में क्या कह रहा है, तिरसठ नंबर में कह रहा है दिए गए त्रिभुज ई एफ जी में एल एम समानांतर एफ जी तो एल ई समानांतर एल ई बराबर कितना होगा वो हमें बताना है। तो तिरसठ का बी आंसर सही हो जाएगा दो दशमलव चार सेंटीमीटर। अब इसी तरह से यहाँ पे चौंसठ नंबर, अब देखिए चौंसठ नंबर में क्या कह रहा है, चौंसठ नंबर में कह रहा है यदि ओ केंद्र वाले वृत्त में टी ए तथा टी बी की दो स्पर्श रेखाएं इस तरह है कि कोण ए टी बी बराबर सत्तर डिग्री, तो कोण ओ ए ए ओ बी बराबर कितना होगा। तो यहाँ पे तिरसठ का सॉरी चौंसठ नंबर है, चौंसठ का बी आंसर सही हो जाएगा, यानी कि एक सौ दस डिग्री हो जाएगा। अब है इसी तरह से यहाँ पे पैंसठ नंबर। अब देखिए पैंसठ नंबर में क्या दिया हुआ है, पैंसठ नंबर में कह रहा है किसी वृत्त के व्यास के दोनों सिरों से खींची गई स्पर्श रेखा हमेशा होती है, तो यहाँ पे इसका ए आंसर समांतर हो जाएगी। अब है इसी तरह से यहाँ पे छियासठ नंबर। अब देखिए छियासठ नंबर में क्या कह रहा है, छियासठ नंबर में क्या कह रहा है, यदि एल समानांतर एम हो तब ए का मान होगा कितना होगा, तो इसका सी आंसर से हो जाएगा बीस डिग्री। अब है इसी तरह से यहाँ पे सड़सठ नंबर। अब देखिए सड़सठ नंबर में क्या कह रहा है, सड़सठ नंबर में कह रहा है यदि यहाँ पर देखिए कह रहा है छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र से दस सेंटीमीटर दूर स्थित एक बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई होगी कितनी होगी, तो यहाँ पे बी आंसर सही हो जाएगा आठ सेंटीमीटर। अब इसी तरह से यहाँ पे अड़सठ नंबर। अब देखिए अड़सठ नंबर में क्या कह रहा है, अड़सठ नंबर में कह रहा है टू कॉस सैंतीस डिग्री बट्टे साइन तिरपन डिग्री बराबर होगा, तो यहाँ पे डी आंसर सही हो जाएगा दो होगा। अब इसी तरह से यहाँ पे उनहत्तर नंबर। अब देखिए उनहत्तर नंबर में क्या कह रहा है, उनहत्तर नंबर में कह रहा है दी गई आकृति में दो वृत्त एक दूसरे को बिंदु एस पर स्पर्श करते हैं, यदि पी आर बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर तो पी क्यू बराबर कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए उनहत्तर का जो है सी आंसर सही हो जाएगा तेरह दशमलव पाँच सेंटीमीटर होगा। अब इस तरह से यहाँ पे सत्तर नंबर। अब देखिए सत्तर नंबर में क्या दिया हुआ है, सत्तर नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा सेक साठ डिग्री के बराबर था, बराबर है, इसका ए आंसर सही हो जाएगा कॉसेक तीस डिग्री। अब है इस तरह से यहाँ पे इकहत्तर नंबर, इकहत्तर नंबर में देखिए क्या कह रहा है, इकहत्तर नंबर में कह रहा है समांतर श्रेणी पच्चीस बीस पंद्रह का कौन सा पद प्रथम ऋणात्मक पद है, इसका यहाँ पे ए आंसर सही हो जाएगा छठा पद। अब है इसी तरह से यहाँ पे बहत्तर नंबर। अब देखिए बहत्तर नंबर में क्या कह रहा है, बहत्तर नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा समांतर श्रेणी में नहीं है, इसमें से कौन सा समांतर श्रेणी में नहीं है, तो बी आंसर सही हो जाएगा रूट दो रूट आठ रूट अठारह, ये जो है समांतर श्रेणी में नहीं है। अब है इस तरह से यहाँ पे तिहत्तर नंबर। अब देखिए तिहत्तर नंबर में क्या कह रहा है, तिहत्तर नंबर में कह रहा है एक्स अक्ष से बिंदु क्यू तीन कॉमा छः की दूरी है, तो कितनी दूरी है, तो तिहत्तर का ए आंसर सही हो जाएगा तीन इकाई। अब है इस तरह से यहाँ पे चौहत्तर नंबर। अब देखिए चौहत्तर नंबर में क्या कह रहा है, चौहत्तर नंबर में कह रहा है बिंदु चार पाँच छः चार दशमलव चार पाँच दशमलव छः दशमलव पाँच किस पाद में स्थित है, ये किस पाद में स्थित है, तो इसका ये प्रथम पाद में स्थित है, ए आंसर सही हो जाएगा। अब इस तरह से यहाँ पे पचहत्तर नंबर। अब देखिए पचहत्तर नंबर में क्या कह रहा है, पचहत्तर नंबर में कह रहा है बिंदुओं ए दिया है तीन कॉमा माइनस चार और बी दिया है एक दो एक कॉमा दो को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु के नियामक है, तो इसका सी आंसर सही हो जाएगा दो कॉमा माइनस वन। अब इस तरह से यहाँ पे छिहत्तर नंबर। अब देखिए छिहत्तर नंबर में क्या कह रहा है, छिहत्तर नंबर में कह रहा है मूल बिंदु से बिंदु P दिया है माइनस ए माइनस बी की दूरी है, कितनी दूरी है, तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा A square plus B square के रूट अंडर इकाई। अब इस तरह से यहाँ पे सतहत्तर नंबर। अब देखिए सतहत्तर नंबर क्या कह रहा है, सतहत्तर नंबर कह रहा है यदि बिंदुएं K comma two comma three minus three comma minus four तथा सेवन कॉमा माइनस फाइव संरेख हो तो के बराबर कितना होगा वो हमें बताना है। तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा साठ डिग्री। अब इस तरह से यहाँ पे अड़सठ नंबर, अब देखिए अड़सठ नंबर में क्या कह रहा है, अड़सठ नंबर में कह रहा है यदि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात पच्चीस अनुपात चौंसठ है तो उनके संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा वो हमें बताना है। तो इसका यहाँ पे सी आंसर सही हो जाएगा अठहत्तर का पाँच अनुपात आठ हो जाएगा। अब इस तरह से यहाँ पे उनासी नंबर, अब देखिए उनासी नंबर में क्या कह रहा है, उनासी नंबर में कह रहा है यदि त्रिभुज के शीर्षों के नियामक जीरो कॉमा आठ, जीरो कॉमा जीरो तथा छः कॉमा जीरो है तो त्रिभुज का परिमाप होगा, तो कितना होगा इसका परिमाप, तो इसका यहाँ पे सी नंबर सही हो जाएगा चौबीस इकाई। यहाँ पे देखिए उनासी का सी नंबर सही हो जाएगा चौबीस इकाई। अब इसी तरह से यहाँ पे अस्सी नंबर, अब देखिए अस्सी नंबर में क्या कह रहा है, अस्सी नंबर में कह रहा है त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर ए बी स्क्वायर बराबर B C square plus A C square या फिर बोल सकते हैं सी ए स्क्वायर, तो कोण सी बराबर कितना होगा, तो यहाँ पे इसका बी आंसर सही हो जाएगा नब्बे डिग्री होगा। अब इसी तरह से यहाँ पे इक्यासी नंबर, अब देखिए इक्यासी नंबर में क्या कह रहा है, इक्यासी नंबर में कह रहा है यदि एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः दस सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर तो इसका विकर्ण होगा, तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा दस रूट दो सेंटीमीटर। अब इस तरह से यहाँ पे बिरासी नंबर, अब देखिए बिरासी नंबर में कह रहा है यदि किसी घटना की संभव संभावना पी है तो इसके पूरक घटना की संभावना होगी, कितनी होगी, तो इसका यहाँ पे डी आंसर सही हो जाएगा वन माइनस पी। अब इसी तरह से यहाँ पे तिरासी नंबर, अब देखिए तिरासी नंबर में क्या कह रहा है, तिरासी नंबर में कह रहा है आंकड़े इतना का परिसर है, तो इतना का परिसर क्या है, तो यहाँ पे आप लोगों को देख लेना है तिरासी का जो है डी आंसर सही हो जाएगा उनासी उनासी उनहत्तर होगा। अब इसी तरह से यहाँ पे चौरासी नंबर, अब देखिए चौरासी नंबर में क्या कह रहा है, चौरासी नंबर में कह रहा है यदि किसी घन का प्रत्येक किनारा एल इकाई हो तो उसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा, तो वो हमें बताना है। तो चौरासी का बी आंसर सही हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर वर्ग इकाई। अब इसी तरह से यहाँ पे पचासी नंबर, अब देखिए पचासी नंबर में क्या कह रहा है, पचासी नंबर में कह रहा है आंकड़े इतना का बहुलक है, तो इतना का आंकड़े का बहुलक कितना है, तो जो संख्या ज़्यादा बार आएगा उसको हम मान लेंगे बहुलक, उसको हम लिख देंगे। तो यहाँ पर देखिए पचासी नंबर का आंसर बी नंबर हो जाएगा सही, नौ सबसे ज़्यादा बार आया हुआ है। अब इसी तरह से यहाँ पे छियासी नंबर, अब देखिए छियासी नंबर में क्या कह रहा है, छियासी नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में कौन केंद्र प्रवृत्ति की माप नहीं है, वो हमें बताना है। तो छियासी का डी आंसर सही हो जाएगा मानक विचलन। अब इसी तरह से यहाँ पे सतासी नंबर, अब देखिए सतासी नंबर में कह रहा है निश्चित घटना को प्रायिकता होती है, तो निश्चित घटना की प्रायिकता कितनी होती है, तो यहाँ पे सी आंसर सही हो जाएगा वन होगा। अब इस तरह से यहाँ पे अट्ठासी नंबर, अब देखिए अट्ठासी नंबर में क्या कह रहा है, अट्ठासी नंबर में कह रहा है यदि एक शंकु की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर और इसकी तिर्यक ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर हो तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठ होगा, तो कितना होगा, तो यहाँ पर देखिए इसका कौन सा आंसर हो जाएगा, तो यहाँ पे डी आंसर से हो जाएगा तेरह सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसी तरह से यहाँ पे नवासी नंबर, अब देखिए नवासी नंबर में क्या कह रहा है, नवासी नंबर कह रहा है दो वृत्तों के परिधि का अनुपात तीन अनुपात चार है तो इनकी उनकी क्षेत्रफलों का अनुपात है तो कितना है? तो नवासी का डी आंसर सही हो जाए नौ अनुपात सोलह। अब इसी तरह से यहाँ पे नब्बे नंबर, अब देखिए नब्बे नंबर में क्या कह रहा है, नब्बे नंबर में कह रहा है दी गई आकृति में यदि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है तो कोण ए सी बी की माप है, तो कितना है कोण ए सी बी का माप, तो यहाँ पे बी आंसर सही हो जाएगा पचपन डिग्री। अब है इसी तरह से यहाँ पे इक्यानवे नंबर, अब देखिए इक्यानवे नंबर क्या कह रहा है, द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह एक्स प्लस पचास बराबर जीरो का विविक्तर होगा, तो कितना होगा इसका विविक्तर, तो इक्यानवे नंबर का ए आंसर सही हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। अब इसी तरह से यहाँ पे बिरानवे नंबर, अब देखिए बिरानवे नंबर क्या कह रहा है, बिरानवे नंबर में कह रहा है यदि समांतर श्रेणी का पहला पद ए तथा सर्वांतर डी हो तो प्रथम एन पदों का योग होगा, तो कितना होगा इसका योग, यहाँ पे इसका A answer sorry B answer सही हो जाएगा एन बटे दो इंटू में यहाँ पे two A plus N minus one into D. अब इसी तरह से यहाँ पे तिरानवे नंबर, अब देखिए तिरानवे नंबर क्या कह रहा है, तिरानवे नंबर में कह रहा है यदि A X square minus B X plus C बराबर जीरो तो ए बराबर नहीं है जीरो तो एक्स बराबर कितना होगा, तो इसका डी आंसर सही हो जाएगा यहाँ पे minus B plus minus root under B square minus four A C बटे टू ए फार्मूला है। अब इसी तरह से यहाँ पे चौरानवे नंबर, अब देखिए चौरानवे नंबर क्या कह रहा है, चौरानवे नंबर में कह रहा है यदि समांतर श्रेणी का वह पद ए एन बराबर नौ माइनस पाँच एन तो ए सेवन बराबर कितना होगा, तो चौरानवे का हो जाएगा कितना, चौरानवे का हो जाएगा यहाँ पे छब्बीस है, माइनस छब्बीस है, पैंतालीस है और दो है, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा माइनस छब्बीस। अब इसी तरह से यहाँ पे पंचानवे नंबर, अब देखिए पंचानवे नंबर में क्या कह रहा है, पंचानवे नंबर में कह रहा है कोसेक स्क्वायर थीटा है या फिर जीरो है, तो जीरो है माइनस वन बराबर कितना होगा, तो पंचानवे का बी आंसर सही हो जाएगा cot square zero, sorry theta है ये थीटा हो जाएगा। अब इसी तरह से यहाँ पे छियानवे नंबर, अब देखिए छियानवे नंबर में क्या कह रहा है, छियानवे नंबर में कह रहा है सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कितना होगा, तो यहाँ पे इसका सी आंसर सही हो जाएगा कॉसेक थीटा होगा। अब इसी तरह से यहाँ पे संतानवे नंबर, अब देखिए संतानवे नंबर में क्या कह रहा है, संतानवे नंबर में कह रहा है बिंदु माइनस बारह माइनस अठारह का भुज है, तो इसका यहाँ पे ए आंसर सही हो जाएगा माइनस बारह। अब इसी तरह से यहाँ पे अंठानवे नंबर, अब देखिए अंठानवे नंबर में क्या कह रहा है, कह रहा है टेन पचास डिग्री प्लस कॉट चालीस डिग्री बराबर कितना होगा, तो अंठानवे का डी आंसर सही हो जाएगा टू टेन पचास डिग्री। अब इसी तरह से यहाँ पे निन्यानवे नंबर, अब देखिए निन्यानवे नंबर में क्या कह रहा है, निन्यानवे नंबर में कह रहा है बिंदु है चार कॉमा छः और माइनस चार कॉमा माइनस छः दोनों अवस्थित है, ये किस पे अवस्थित है, तो निन्यानवे का ए आंसर सही हो जाएगा वाई अक्ष पर। अब इसी तरह से यहाँ पे लास्ट नंबर सौ नंबर, अब देखिए इसको हम देख लेते हैं इसी तरह से कॉस ए गुने टेन ए बराबर कितना होगा, तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा साइन ए। तो इस तरह से यहाँ पे हमने मैथ का एक सौ का एक सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर देख लिया। अगले वीडियो में जो है आगे देखेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।